हेलो फ्रेंड्स, मैं निकिता आपका Tadka Sehat ka में स्वागत करती हूँ। आज आपके लिए लेकर आई हूँ दिवाली स्पेशल हेल्दी स्नैक्स, जो कि आप एक बार बनाइए और महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इंस्टेंट बनने वाला ये हमारा चिवड़ा रेडी होता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप मेरे साथ वीडियो में एंड तक ऐसे ही बने रहिए और अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए हम देखते हैं कि हमें इस ये चिवड़ा बनाने के लिए क्या-क्या सामान लगने वाला है। कुछ ज़्यादा मैंने सामान लिया ही नहीं है, बहुत कम सामान से हमारा हेल्दी चिवड़ा बनके रेडी होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मखाना ले लिया है। मेज़रमेंट अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। यहाँ पे मैंने एक डिश सेट कर ली है, मखाना ले लिया है, यहाँ पे पोहा ले लिया है थोड़ा वन फोर्थ कप जितना, पीनट्स लिए हैं मैंने, कॉर्नफ्लेक्स ले लिया है, ये भी ऑप्शनल है अगर आप डालना चाहे तो या फिर नहीं। ड्राई कोकोनट की स्लाइस ले ली है, ये जो सत्तू वाली दालियाँ आती है ना वो ले ली है। हरी मिर्च मैंने दो कट करके ले ली है और थोड़े से बादाम स्प्लिट में कट कर लिए हैं। और यहाँ पे मैंने दो बड़े कप जितना Murmura लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थिक बॉटम वाली एक हमें कढ़ाई लेनी है, उसमें हम मखाना और पोहा ड्राई रोस्ट करना है हमें, ताकि ये अच्छे से सिक जाए, कुरकुरे इसकी आवाज़ आए, तब तक हमें इसे रोस्ट करना है। आप चाहे तो तेल में फ्राई कर सकते हैं, बट इस तरीके से आप बना के देखना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चिवड़ा बनता है। तो इसे हम ट्रांसफ़र करेंगे एक परात में, ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम क्या करेंगे, उसी कढ़ाई में हमें तीन बड़े चम्मच जितना तेल डालना है। सबसे पहले हम इसमें कॉर्नफ्लेक्स तल के निकाल लेंगे, बाद में हम हमारी प्रोसेस इसमें करेंगे। तो देखिए तेल अच्छे से गर्म हुआ है, इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके कॉर्नफ्लेक्स को अच्छे से फ्राई कर लूँगी। यकीन मानिए जब मिक्स चिवड़ा बनाते हैं ना, उसमें जब कॉर्नफ्लेक्स जाता है, चिवड़े का टेस्ट सौ गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। बस इसी तरीके से मैंने सारे ही कॉर्नफ्लेक्स को फ्राई कर दिया है और इसे हम इसे भी ट्रांसफ़र करेंगे एक परात में। इसे हम ठंडा होने देंगे। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है। अब सेम कढ़ाई में मैंने तेल तो हमारा गरम है ही, उसमें डालेंगे पीनट्स, साथ में जाएगी दालिया, ये कम ज़्यादा अपने हिसाब से रख लेना आप। अब इसमें जाएगी कोकोनट स्लाइस किया हुआ, ग्रीन चिली कट की हुई, स्प्लिट बादाम, इसे हमें अच्छे से इसमें फ्राई करना है जब तक कि इसमें रेड कलर ना आए, रेड मतलब गोल्डन ब्राउन कलर आए तब तक। आप देख सकते हैं हमारा ये वाला मिक्सचर अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम गैस की फ्लेम हमें ऑफ़ करनी है इस स्टेज पे। इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, जैसे कि मैंने यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर, तीखा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, मैंने तीन टीस्पून डाला है। ऑलरेडी हमने इसमें हरी मिर्च भी डाली है। हल्दी जाएगा चौथाई चम्मच, नमक स्वादानुसार। सारे ही मसाले को मिक्स करना है। आप चाहे अगर आपके पास करी पत्ता है तो वो भी डाल सकते हैं। सारे ही मसाले अच्छे से मिक्स कर दिए हैं मैंने। थोड़ा सा मैंने फ्लेवर के लिए चाट मसाला डाला है, बिल्कुल ऑप्शनल है ये। अब हम ये मिक्सचर इसमें पोर करेंगे। सबसे पहले तो Murmura हम ऐड कर देंगे इसके ऊपर। अब इसमें डालेंगे हमारा मसाला मिक्सचर इस तरीके से। अब इसे दो स्पून की सहायता से अच्छे से मिक्स करते जाना है। तो ये लीजिए हमारा झटपट मिक्सचर रेडी है। बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। आप इसे एक बार बनाइए और महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। छोटी मोटी भूख के लिए, छोटी भूख के लिए तो बेस्ट ऑप्शन है ही। यहाँ पे मैं डालूँगी शुगर पाउडर, ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप नहीं डालें, बट शुगर पाउडर डालने से ना टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़िया आता है। अच्छे से मिक्स करना है और मिलाते जाना है इस तरीके से। तो मेरा ये वाला मिक्सचर रेडी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी इस दिवाली पे आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और आपके पास कोई Snacks recipe या चिवड़ा रेसिपी तो मेरे साथ शेयर कीजिए। कमेंट सेक्शन में फीडबैक दीजिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को हिट करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय। मिलते हुए ऐसे ही नई नई रेसिपीज़ के साथ। मैंने इसे स्टोर करके रख दिया है। तो चलिए bye bye, thank you for watching.